हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? तो आपके जो है कमेंट थे कि सर पशुधन सहायक जो डिप्लोमा है उसकी फ़र्स्ट लिस्ट की डेट क्या रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो में आपको फ़र्स्ट लिस्ट की डेट भी बताऊंगा एंड किन स्टूडेंट को जो है इस फ़र्स्ट लिस्ट में जो है कॉलेज भी मिल जाएगी। तो वो तो अभी से जो है पार्टी वगैरह या फिर अगर मिठाई भेजना चाहते हैं तो भेज सकते हैं। अभी मैं जो है बताऊंगा कि अगर उतने परसेंटेज अगर आपके भी है तो आपको भी फर्स्ट लिस्ट में जो है ज़रूर ज़रूर जो है कॉलेज मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को कर लिया होगा सब्सक्राइब, नहीं किया तो कर लेना। अब जिन स्टूडेंट ने फॉर्म जो है अप्लाई कर दिया है उनको तो अब जल्दी ही है कि सर फर्स्ट लिस्ट है वो कब जारी होगी, लेकिन जिन्होंने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है वो भी वेट करें कि सर फर्स्ट लिस्ट कब जारी होगी। भाई अभी फॉर्म तो अप्लाई कर लो, लेकिन डेट ज़रूर बताऊंगा। ऐसा नहीं कि मैं आपको डेट नहीं बताने वाला हूं कि फर्स्ट लिस्ट की जो डेट है वो क्या रहने वाली है। स्टूडेंट आप सभी को पता होगा सत्रह जनवरी जो है लास्ट डेट है, तो जितने भी स्टूडेंट है पंद्रह जनवरी से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना। समझ में आई बात? पंद्रह जनवरी का मैं क्यों बोल रहा हूँ स्टूडेंट, लास्ट जो टू डेज़ रहते हैं, मान लो किसी कारणवश अगर सर्वर डाउन वगैरह जो है वेबसाइट पर अगर ये प्रॉब्लम रहती है तो आप उससे बच सको, ठीक है। उसी के रिगार्डिंग बोल रहा हूँ कि आप पहले ही फॉर्म अप्लाई कर देना। लगभग जो है जितने भी मेरे पास में जिनके कमेंट है या फिर जो मेरे कांटेक्ट में है उन स्टूडेंट ने सभी ने फॉर्म अप्लाई कर दिया है। ये बहुत ही बड़ी खुशी की बात है कि वो तो जो है अब पशुधन सहायक बन के ही रहेंगे, उनको कोई नहीं रोकने वाला है। तो अब फॉर्म तो अप्लाई कर दिया, लेकिन सर फर्स्ट लिस्ट की डेट है वो कब आएगी, तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट मैं आपको बताऊंगा। आप सभी को ये तो पता है ना कि सत्रह जनवरी जो है फॉर्म की लास्ट डेट है, क्या ये और भी क्या बढ़ सकती है क्या? स्टूडेंट कुछ रीज़न बताऊंगा जिसके कारण ये जो है क्या डेट बढ़ सकती है फिर नहीं बढ़ सकती है, उसके बारे में आपको बताऊंगा। जब इंस्टीट्यूट के द्वारा अगर यह बताया जाए कि हमारी अभी भी जो है उतने फॉर्म नहीं फिल हुए, जो कंप्लीट जो वेबसाइट है अगर उस पर देखा जाए कि भाई उतने फॉर्म अप्लाई नहीं हुए जितने की पिछली बार हुए, ठीक है ना, तो इसी प्रकार से आपके फॉर्म की डेट बढ़ सकती है। एक बहुत बड़ा रीज़न ये हो सकता है कि जो स्टूडेंट है उन लास्ट डेज में, ठीक है, मान लो कि सत्रह जनवरी को फॉर्म फिल करते हैं और किसी कारणवश अगर उनके फॉर्म में कुछ करेक्शन होता है तो फिर अगर वो चाहते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट होने पर, ऐसा नहीं है कि आपने सत्रह जनवरी को केवल एक स्टूडेंट ने फॉर्म अप्लाई किया, अब उसके करेक्शन है फॉर्म में, तो क्या वेबसाइट वापस से उसकी डेट बताएगी, ऐसा नहीं होगा बहुत से स्टूडेंट का। लेकिन क्या पहले हुआ था क्या दो हज़ार बीस में ऐसा हुआ था क्या? जी नहीं।
डेट नहीं बढ़ी थी स्टूडेंट, तो आप तो फाइनल समझो कि 17 जो जनवरी है वो लास्ट डेट है। अगर बढ़ गई तो अच्छा है, तो उसमें आपको फ़ायदा भी नहीं है और उसमें आपको घाटा भी नहीं है। क्यों नहीं है? आपको फॉर्म अप्लाई करना है, वो आप कभी भी कर सकते हो। अब आपके पास में स्टूडेंट आप सभी को पता है कि 10 से लगभग 15 डेज बचे हैं, ठीक है। तो इन 10 से 15 डेज में आप अपने जो है काउंसलिंग के डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना। सर आपने काउंसलिंग के डॉक्यूमेंट तो नहीं बताए, कंप्लीट बता रखे हैं, वीडियोस के लिस्ट में जाना, वहाँ से आप कंप्लीट देख सकते हो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है। लेकिन एक बार जो है फ़र्स्ट लिस्ट जारी होती है उसके बाद में डेट आएगी कि इस डेट को आपको वहाँ पर जमा करवाने हैं, तो मैं आपको और अधिक बता दूंगा। तो आज जो है इस वीडियो को लेकर आया हूँ वो है फ़र्स्ट लिस्ट के बारे में। तो स्टूडेंट आपकी जो फ़र्स्ट लिस्ट है आपको पता होगा हर बार जो है लगभग जो दिन होते हैं इसमें कि कितने दिन बाद में जारी होती है, जब जो है लास्ट डेट होती है फॉर्म अप्लाई की, तो 17 जनवरी फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट है। तो स्टूडेंट इसमें प्लस कर लो 7 या मैक्सिमम 10 डेज, बस 7 है वो मिनिमम डेज है, 10 है वो मैक्सिमम डेट है। यानी स्टूडेंट आपको जनवरी के मंथ में ही, जनवरी के मंथ में ही आपको जो है इसके जो है फॉर्म अप्लाई की डेट जो है, तो स्टूडेंट जो हमारे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें लिखा हुआ है कि 17 जनवरी जो है वो फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट है, आप देख सकते हो। तो स्टूडेंट आपको जनवरी के मंथ में ही, जनवरी के मंथ में ही जो है फर्स्ट लिस्ट की जो है आपको मिल जाएगी, ठीक है। एंड उसकी सूचना आपको कैसे मिलेगी, आप उसकी सूचना आपको राजवास की ऑफिशियली वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। उसी के साथ में स्टूडेंट आपने जो अपने ईमेल आईडी एंड जो अपने मोबाइल नंबर दिए थे उसकी सहायता से भी मैसेज या फिर ईमेल आपको कर दिया जाएगा। लेकिन स्टूडेंट एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ इस वीडियो में, कितने परसेंटेज पर जो है फर्स्ट लिस्ट में स्टूडेंट को कॉलेज मिल जाएगी ज़रूर बताएंगे। देखिए सबसे पहले स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूँ, अगर 2020 की बात करूँ स्टूडेंट, 2020 की बात करूँ कि 2020 में फर्स्ट लिस्ट में कितने स्टूडेंट को जो है कॉलेज मिल गया था, उनके कितने परसेंटेज थे। स्टूडेंट फर्स्ट लिस्ट में जो पिछले बार जो है 80 परसेंटेज से अबाउ थे। लेकिन स्टूडेंट एक चीज़ सोचना, उस उस समय कोई भी प्रमोट नहीं हुआ था, ठीक है, लेकिन इस बार प्रमोट हुए स्टूडेंट 80 परसेंट थे, बहुत ज़्यादा जो स्टूडेंट के नहीं थे, लेकिन 80 परसेंट से जिनके भी अबाउ थे उनको फर्स्ट लिस्ट में जो है कॉलेज मिल गया था, ठीक है। लेकिन इस बार क्या 80 परसेंटेज वालों को कॉलेज मिल सकता है फर्स्ट लिस्ट में? इस बार बहुत कम चांस है कि 80 परसेंटेज वालों को फर्स्ट लिस्ट में मिले। लेकिन स्टूडेंट जिनके भी 85 से प्लस है, एट्टी फाइव परसेंटेज से प्लस है, उनको जो है फ़र्स्ट लिस्ट में जो है कॉलेज मिल सकती है। एंड गवर्नमेंट कॉलेज की बात करूं, क्या गवर्नमेंट कॉलेज फ़र्स्ट लिस्ट में ही मिलती है या फिर और भी या फिर सेकंड लिस्ट में भी जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलती है? Student government college second list में तभी मिलती है जब अगर फ़र्स्ट लिस्ट की जो सीटें होती है उनमें अगर सीट वैकेंट हो तभी वो सेकंड लिस्ट जारी होती है और उसमें सीट वैकेंट रहती है। अन्यथा अगर फ़र्स्ट लिस्ट वाले जितने भी स्टूडेंट को गवर्नमेंट कॉलेज मिली है उन्होंने एडमिशन करवा लिया तो स्टूडेंट सेकंड लिस्ट में ओनली फॉर प्राइवेट इंस्टीट्यूट ही बचेंगे। ठीक है स्टूडेंट, ओनली फॉर प्राइवेट ही बचेंगे। एंड जो उसके बाद में उसके बाद में क्या होगा स्टूडेंट, फ़र्स्ट लिस्ट जिनको मिल जाएगी उनकी जो है काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग होने के बाद में स्टूडेंट उनके डॉक्यूमेंट वगैरह फीस वगैरह जमा होगी, उसके बाद में जारी होगी सेकंड लिस्ट। तो सेकंड लिस्ट भी जो है उसके बाद में जारी होने वाली है। लेकिन जिन स्टूडेंट के 90 परसेंटेज है, 86, 87 है, उनको फ़र्स्ट लिस्ट में चाहे प्राइवेट गवर्नमेंट जो है 90 परसेंट से प्लस वालों को मिल जाएगी। तो फ़र्स्ट लिस्ट है आपकी इसी मंथ यानी जनवरी में ही जारी हो जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।